नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपको माचले में मैं नामरी शुराज किस बढ़ों बात करने वाले हैं बिहार ITI रिजल्ट 2022 के बारे में दोस्तों 2022 का आपनों का ITI C80 का यहां पर जो रिजल्ट है वो जाड़ी कर दिया गया है अब किस परकार से आपनों को रैंक काड डाउ दिखाने बाला हूं तो बिहार ITI रिजल्ट चेक करने के लिए सबसे पहले आपको करना क्या होगा आपको इस वेबसाइट वाइट रिजल्ट 2022 के चले आना है इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा वहां से क्लिक करके आपको यहां पर चले आना है थ्वाशा से आप लोगो जो हूए इंपोर्टन की निंक्सके आप अपस सन मिलेगा और यहां पर फ़ोर्स रिजल्ट चैककआ आप लोगों को एक अप सन मिलेगा क्लिक करना है क्लिक करने बाद कुछ को इस तरीके सी आप लोगो का वेबसाइट है वो डायरेक्ट है ओपन हो जाएग होने बात कुछ इस तरीके से आप लोग का आप बोगा जो वहां पर अप work कर देगा और यहां पर पूरा जानकार यहां पर देखन को मिल जागा यहां पर आप लोग का दूस्तों डिस्टीट यहां पर बतायत कि क्या आप आप लोग का rank होने बाला है, उपर में आप लोग का ITI district name में आप लोग का बताए गया आप लोग का लिखा हुआ है और यहाँ पर category देख पाऊंगे, अन्रिजर्बेट में यानि कि जेनरल में इनका जो rank है दोस्तों, वो यहाँ पर जो है आप लोग का 295 है और इनका जो category है BC इसमें आप लोग का rank है दोस्तों, वो 804 इनका आप आया हुआ है यहाँ पर print पर click करके आप इसका जो print है बोड है आप यहाँ पर download कर सकते हैं तो इस तरीके से आप अपना यहाँ पर rank card है वो आप यहाँ पर download कर पाईएगा और अपना यहाँ जो result है उसको आप यहाँ आप उपर देखवाँगे rank card of ITI CAT 2000 आप लोग को आप देखने को मिल रहा है तो इस तरीके से आप लोग को आप लोग को आप चेक करना है जो भी district बाइज आप लोग को आप लोग को आप लोग को आप ध्यान रखना है उपर आप लोग को ITI district का name में आप चेक कर लेना है जिसे कि आप लोग को आप लोग का दिखाय दे रहा है और उसके बाद आप लोग को आप सबसे पहले जेनरल में देखना है कि आपका कितना rank आया हुआ है उसके बाद आप लोग का जो category होगा उसमें आप लोग का आप लोग का आप लोग का आया हुआ है तो इस तरीके से यहाँ पे चेक कर सकते हैं आसा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आगे अगड़ले विडियो पसंद आए लाइक केस्प्रो को सब्सक्राइक पर जमाई चैनल को साथी सर केस्प्रो को ताखी और विलोग को जानकारी मिल सके मिलते में समय तक के लिए धन्यवाद